नाजरीन आज मैं बना रही हूँ बहुत ही सिंपल चॉकलेट चिप कुकीज तो इसके लिए हमें चाहिए होंगे तकरीबन 1 कॉप चॉकलेट चिप्स 2 एग्स और शुगर हमें चाहिए होगा 3 फोर्थ वाइट शुगर रेगुलर शुगर और ब्राउन शुगर हमें चाहिए होगा 1 भाइफ कप और 1 टी स्पून सॉल्ट 1 टी स्पून बेकिंग सोड़ा 1 1.5 टी स्पून हमें चाहिए होगा वणीला एसेंस का और जो मैदा है वो हमें चाहिए होगा तकरीबन 3 कॉप्स बटर हमें टू स्टिक्स चाहिए होंगी रूम टंपरिचर की तो सबसे पहले हम शुगर ब्राउन शुगर वनीला और एग्स को मिक्स कर लेंगे और 30 सेकंड चलने के बाद अब हम इसमें मिक्स करेंगे बटर दोनों स्टिक्स तकरीवन रूम टेंपरेचर यह मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से इनको स्पीड इसके हम वन स्टेप तेज कर देंगे और साथ ही हम डाल देंगे बेकिंग सोडा और सॉल्ट और स्पीड अब आइस्ता करके तो साथ साथ हम इसमें डाल देंगे मैदा थोड़ा थोड़ा स्टेप बाइस्टेप यह तमाम इसमें डाल देना है और अब हमने इसमें डाल देने हैं चॉकलेट चिप तमाम चॉकलेट चिप इसमें डाल दें और जो अगर साइडों पर लग रहा है तो इस तरह इसको इस तरह से स्क्रेप कर दें ताके तमाम चीजें बहुत अच्छे तरीके से लिए मिक्स हो जाएं और चॉकलेट चिप डालने के बाद आपने इसको 15 सेकंड तक मिक्स करना है अब आप इसको राइट अवे भी बना सकते हैं या इसको आप फ्रीज करके तो जब कभी आपका दिल चाहे आप तब भी बना सकते हैं अगर आप फील कर रहे हैं कि डो थोड़ा सा स्टिक्की है आप से हैंडल करना मुश्किल हो रहा है तो आप उसको चंद घंटों के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं ताके वो है आहाड हो जाए और हैंडल करने में असानी हो आप इस डो से हम कुकीस की शेप बना लेंगे और कुकीस को हमने वन से टू इंचिस के फासले पे रखना है तो यह देखिए कुकीस त्यार हैं इनको मैंने वैक्स पेपर या पार्शमेंट पेपर पे इस तरह से तकरीबन दो इंच के फासले पर रखा है ताके फैल के तो वो एक दूसरे से चिपक न जाए और अब मैंने अवन को प्री हीट कर दिया है तकरीबन 325 डिग्रीज पे डिपेंड करता है आपके अवन पे तो अब हम इसको तकरीबन 12 से 15 मिनट के लिए बेक कर लेंगे तो साथ साथ हम इनको चेक कर लेंगे आपके अवन पे डिपेंड करता है कुछ का अवन जो है वो तेज होते है तो यह देखें तकरीबन 10 मिनट हो गए है अभी इनको पकने में थोड़ी सी और देर है तो अब हम इसको दूबारा बंग कर देंगे तो तकरीबन 12 मिनट हो गए है कुकी हमारे त्यार है आप इनको इस तरह से चेक कर लेंगे देखे नीचे से अगर यह गोल्डन ब्राउन हो गए है तो इसका मतला बे त्यार है लेकिन इस स्टेज पर आपको यह थोड़ी से सॉफ्ट लगेंगे और लेकिन यह त्यार हो तो यह दिखे नाजरीन चॉकलेट चिप कुकीज हमारे त्यार हैं बहुत ही असान रेसिपी है बहुत मज़े के बनते हैं आप भी जरूर ट्राइ करें और मुझे जरूर बताएं के कैसे बनें